Hey guys, welcome to Gillz Mentor e-learning platform. Gillz Mentor के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि 10,000 हिस्ट्री के इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ की सीरीज़ नंबर आज दोस्तों जो पार्ट नंबर सिक्स है वो हम देखने जा रहे हैं। अगर आप हमारे इस वीडियो पर पहली बार आए हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इससे पहले ऑलरेडी पांच वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं जिसमें हम बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं हिस्ट्री के, बिल्कुल टॉप लेवल के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, बिल्कुल आपके एग्ज़ाम ओरिएंटेड ही क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। दोस्तों आज हमारी जो है वो क्लास नंबर सिक्स है, ठीक है। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने वो नहीं देखे तो पहले आप पार्ट फाइव देख लीजिए, पहले पांच वीडियोस जिसमें कि हमने बिल्कुल बेसिक से लेकर हाई लेवल तक क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। ये स्पेशली फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए यूट्यूब पर ये कोर्स जो है वो लॉन्च किया गया है। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी घर बैठे अपनी प्रेपरेशन कर सकें। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करिए और साथ में दिया हुआ नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली सभी तरह की नोटिफिकेशंस आपके मोबाइल और पीसी पर सबसे पहले पहुंच सकें। अगर आपने हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट नहीं किया है Gillz Mentor test dot com, जिसमें हम free of cost study material provide करवा रहे हैं, तो जाइए उसे ज्वाइन कीजिए दोस्तों और फ्री ऑफ कॉस्ट स्टडी का फ़ायदा उठाइए। और हमारी जो ऑफिशियल ऐप है Gillz Mentor e learning platform, जिसमें हम पंजाब के सभी courses patwari, police, SI, IBPS का हंड्रेड परसेंट दोस्तों अच्छी तरह से प्रेपरेशन करवाते हैं। बिल्कुल दोस्तों फिफ्टी टू एटी परसेंट सभी कोर्सेज़ पर ऑफर्स चल रही हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए और अपने हिसाब से अपना जो कोर्स है वो एनरोल कर लीजिए। फ्रेंड्स टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसमें हम free of cost study material, PDFs और क्विज वगैरह करवाते रहते हैं ताकि आपको घर बैठे तैयारी करवा सकें। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं, सभी ने आंसर्स देने हैं, चाहे आपको आता है चाहे नहीं आता। Which was the first talkie film made in India? हम पहले इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी अगर किसी को डाउट है तो मैं आपको बता देता हूं कि आलम आरा ऐसी फिल्म है जो फर्स्ट फिल्म है टाकी फिल्म जो इंडिया में बनी थी। ठीक है दोस्तों, इसके बारे में थोड़ा सा हम जैसे हर क्वेश्चन के बारे में ब्रीफ पढ़ते हैं तो इसके बारे में भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। मैंने पिछले वीडियो में इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से डिस्कस किया था कि जो आलम आरा है उसका जो अगर इंग्लिश का नाम देखें तो उसका मीनिंग होगा the ornament of the world, जो कि मार्च चौदह उन्नीस सौ इकतीस को बनी थी। ठीक है दोस्तों, याद रखना ये डेट ज़रूर पूछी जाती है। और अगर आपको पूछा जाए कि सबसे पहले ये किस सिनेमा में रिलीज़ हुई थी तो बॉम्बे का दोस्तों मजेस्टिक सिनेमा था जिसमें वो ये रिलीज़ हुई थी। मैंने आपको बताया था कि बहुत ज़्यादा भीड़ थी, जिसकी वजह से पुलिस को आकर सब कुछ संभालना पड़ा था। इतनी ज़्यादा भीड़ हो चुकी थी इस इस फिल्म को देखने के लिए। इनके जो डायरेक्टर हैं वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, अर्देशिर मरवान ईरानी, ठीक है फ्रेंड्स, इनका नाम आप ज़रूर याद रखिए। सेकंड क्वेश्चन की बात करें, हरि प्रसाद चौरसिया जी आपने बताने हैं कि इनमें से कौन सा दोस्तों इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं, शहनाई, तबला, सरोद या फिर फ्लूट, ठीक है दोस्तों। अगर हम हरि प्रसाद चौरसिया जी की बात करें तो वो बहुत ही सुंदर बांसुरी बजाते थे, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये इंडियन क्लासिकल फ्लूटिस्ट थे, ठीक है दोस्तों, नॉर्थ इंडियन से दोस्तों नॉर्थ इंडियन थे, याद रखिए। अगर इसके बारे में दोस्तों आपको थोड़ा सा और इम्पोर्टेंट पॉइंट डिस्कस करें तो इनको दोस्तों पद्म विभूषण मिला था, जो कि इंडिया का सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। और इसके अलावा इनको फ्रेंड्स फ्रांस का एक मशहूर अवार्ड जिसका नाम है Knight of the Order of Arts and Letters, very important है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, याद रखिए। ये इनको फ्रांस में दिया हुआ है, ये आपने नहीं देखना, आपने ये याद रखना है कि फ्रांस का कौन सा ऐसा अवार्ड था जो हमारे पंडित हरिप्रसाद जी को दिया गया था, तो आपने बताना है Knight of the Order of Arts and Letters, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is responsible for fostering the development of dance, drama and music in India. दोस्तों इनमें से आपने बताना है कौन सी ऐसी एकेडमी है जिसने इंडिया में डांस, ड्रामा और म्यूजिक का डेवलपमेंट की है। ललित कला अकेडमी, संगीत नाटक, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है, और साहित्य अकेडमी। फ्रेंड्स बताइए इसका आंसर क्या होगा। फ्रेंड्स जितने भी लाइव हैं सभी इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, जल्दी से जल्दी अटैम्प्ट करने की कोशिश करिए। फ्रेंड्स अगर तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो आपका आंसर आएगा संगीत नाटक अकेडमी, ठीक है। थोड़ा सा देख लेते हैं इसके बारे में। अगर इसके बात करें फ्रेंड्स, ये इंडिया में कल्चरल हेरिटेज को दोस्तों प्रमोट करता है, जैसे कि म्यूज़िक, डांस और ड्रामा, ठीक है। अगर इसकी इस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो 31 मई उन्नीस सौ बवंजा को बनाया गया था संगीत नाटक अकेडमी। किसके द्वारा बनाया गया था? इंडियन एजुकेशन मिनिस्ट्री द्वारा बनाया गया था, ठीक है। अगर इसके हेडक्वार्टर के बारे में बात करें तो न्यू दिल्ली में है। फ्रेंड्स इतनी बातें आपको इस क्वेश्चन में ध्यान रखनी है। भारतनाट्यम डांसर कौन है, आ, कौन नहीं है? दोस्तों इन इनमें से आपने बताना है कि कौन भारतनाट्यम डांसर नहीं है। Friends Leela Samson, Sonal Mansingh, Sitara Devi, Geetha Ramachandran. Friends simple बात है, सभी लोग शायद जानते होंगे।
कि जो सितारा देवी जी हैं फ्रेंड्स, वो भारतनाट्यम नहीं, वो कथक डांसर हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसका मतलब ये है कि हमने ये याद रखना है कि लीला सैमसन, सोनल मानसिंह और गीता रामचंद्रन जो है वो भारतनाट्यम से बिलोंग करती हैं या फिर संबंधित हैं, ठीक है। ये डांस परफॉर्म करती हैं भारतनाट्यम, जो कि तमिलनाडु का क्लासिकल डांस है, ठीक है। हम पचास बार इसको डिस्कस कर चुके हैं। सितारा देवी जी की बात करें तो वो एक कथक डांसर थी, ठीक है दोस्तों। रविंद्रनाथ टैगोर जी ने दोस्तों सितारा देवी जी को एक नाम दिया था, वो आपने ज़रूर याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, नृत्य समग्री सम्रागिनी, ठीक है। नृत्य सम्रागिनी कहा था रविंद्रनाथ टैगोर जी ने सितारा देवी जी को, जो कि कथक डांसर थी। नृत्य सम्रागिनी का मतलब अगर आपको पूछा जाए तो उसका होगा एम्प्रेस ऑफ डांस, ठीक है दोस्तों। इन्होंने 16 साल की उम्र में रविंद्रनाथ टैगोर जी के सामने परफॉर्म किया था। उसके बाद रविंद्रनाथ टैगोर जी ने इनको ये टाइटल दिया था। फ्रेंड्स, इनको कथक क्वीन भी कहा जाता था, ये भी आप याद रखना है। अगर आपको एग्ज़ाम में पूछा जाए कि इनमें से कथक क्वीन कौन है तो आपका आंसर आएगा सितारा देवी, ठीक है। फ्रेंड्स, कथकली डांस सभी जानते हैं केरला से संबंधित हैं, हम पचास बार पढ़ चुके हैं इसको भी, ठीक है। अगर आपको एग्जैक्ट डेट पूछी जाए तो सतारहवीं सेंचुरी को दोस्तों ये ज़्यादा जो हम क्या बोलते हैं ओरिजिनेट हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद अगर इस क्वेश्चन में ज़्यादा कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है दोस्तों। बहुत ही धूमधाम से ये केरला में डांस किया जाता है उनके स्पेशल ओकेशंस पर, ठीक है फ्रेंड्स। आगे हम बात करते हैं सेवन्थ क्वेश्चन की, ठीक है। पंडित लच्छू महाराज जी आपने बताने हैं जो फ़िलहाल अभी दोस्तों जिनकी डेथ हुई थी, ठीक है, वो इनमें से किन किसके कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाते थे, फ्लूट, तबला, कथक या फिर भारतनाट्यम। दोस्तों जल्दी से बताइए, पंडित लच्छू महाराज जी जो जिनकी अभी डेथ हुई है, ठीक है, वो बांसुरी बजाते थे, तबला, कथक करते थे या फिर भारतनाट्यम करते थे। दोस्तों पंडित लच्छू राम जी की बात करें फ्रेंड्स तो वो तबला बजाते थे, ठीक है, याद रखना। जिनका पूरा नाम था लक्ष्मी नारायण सिंह। लक्ष्मी नारायण सिंह पूरा नाम आपसे पूछा जा सकता है। लच्छू महाराज जी को पूरा नाम क्या था? लक्ष्मी नारायण सिंह जी, जो कि एक तबला प्लेयर थे, जो कि बनारस घराना से बिलोंग करते थे, ठीक है दोस्तों। इन्होंने अपने जो इनकी डेथ हुई थी दोस्तों वो 18 जुलाई 2016 को वाराणसी में हुई थी, 72 साल के थे, ठीक है दोस्तों। इनकी इन बातों को आपने ध्यान में रखना है फ्रेंड्स।
दोस्तों एट्थ क्वेश्चन की बात करें तो आपने बताना है Shiv Kumar Sharma is famous for playing. दोस्तों शिव कुमार शर्मा जी इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाते थे? संतूर, तबला, फ्लूट या फिर सितार? जल्दी से बताइए, अपने कमेंट करिए, बताइए जल्दी से। शिव कुमार शर्मा जी हम पहले भी पढ़ चुके हैं पचास बार, जल्दी बोलिए। शिव कुमार शर्मा जी की बात करें फ्रेंड्स तो वो संतूर प्लेयर थे, याद रखना। एस से शिव कुमार, एस से शर्मा, एस से ही संतूर, ठीक है, याद रखना दोस्तों। ये जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते थे, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा अगर बात करें तो जो संतूर होता है ना दोस्तों, उसमें 72 स्ट्रिंग्स होती हैं, ये भी आपको याद याद रखना है, ठीक है। स्ट्रिंग्स पर क्वेश्चन बहुत आते हैं, ठीक है, हम पहले भी पढ़ चुके हैं, आ, मतलब कि जैसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं उसमें बहुत सारे काफ़ी ऐसे इंस्ट्रूमेंट हैं जिसमें स्ट्रिंग्स का इस्तेमाल होता है, ठीक है। अगर संतूर की बात करें तो 72 स्ट्रिंग्स का इस्तेमाल होता है, ठीक है, संतूर में। दोस्तों पन्ना लाल घोष जी की बात करें, वो इन इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाते थे? बांसुरी, सितार, वायलिन, संतूर। पन्ना लाल घोष, जल्दी से बताइए फ्रेंड्स। फ्रेंड्स पन्नालाल घोष जी की बात करें तो वो भी एक बांसुरी बजाते थे। पन्नालाल घोष जी का पूरा नाम अमल ज्योति घोष था, ठीक है, याद रखिए, फ्लूट प्लेयर थे, ठीक है। अगर बात करें तो ये अलाउद्दीन अलाउद्दीन खान के चेले थे, मतलब कि इन्होंने अपनी जो बांसुरी बजाना अलाउद्दीन जी से सीखा था, ठीक है। दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि इन्होंने सेवन होल वाली बांसुरी को बनाया था, ठीक है। दोस्तों हम देखते हैं ना बांसुरी में एक छिद्र होते हैं, होल होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से बांसुरी बजती है। तो सेवन होल वाली बांसुरी किसने बनाई थी? पन्नालाल घोष जी ने, ये भी आपने याद रखना है। और हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक से ये संबंध रखते थे। आपने दोस्तों दसवें क्वेश्चन में बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा ऐसा असम का डांस है जो हार्वेस्टिंग के बाद किया जाता है। पोस्ट हार्वेस्ट फोक डांस बताना है असम का। फ्रेंड्स हमने पहले डिस्कस किया था, वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बिहू है असम का, जो कि दोस्तों हार्वेस्टिंग के सीजन में किया जाता है। जैसा कि पंजाब में तेरह अप्रैल को बैसाखी वाले दिन किया जाता है भंगड़ा, ठीक है। वैसे दोस्तों बिहू डांस किया जाता है असम में, सेम दोस्तों पंजाब की तरह है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मिडल ऑफ अप्रैल, दोस्तों तेरह अप्रैल वाले दिन ही ये भी असम में परफॉर्म किया जाता है। दोस्तों अगर बात करें परफॉर्म करने की तो यंग मैन और वोमेंस दोस्तों स्प्रिंग फेस्टिवल में इस डांस को परफॉर्म करती हैं, ठीक है, अप्रैल के मिड में। और इसे एग्रीकल्चर सीजन की शुरुआत भी कहते हैं जब ये डांस किया जाता है तेरह अप्रैल वाले दिन। दोस्तों अब्राहम अलकाजी जी बताना है आपने, जो कि एक मशहूर पर्सनैलिटी थी, वो इनमें से किस एरिया से संबंधित थे? हार्ट सर्जरी करते थे, सिविल एविएशन से संबंधित थे, थिएटर थे, थिएटर में परफॉर्म करते थे या फिर पेंटर थे। अब्राहम अलकाजी दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जल्दी से बताइए अब्राहम अलकाजी। फ्रेंड्स अगर अब्राहम अलकाजी जी की बात करें तो वो थिएटर करते थे, ठीक है, वो एक इंडियन थिएटर डायरेक्टर थे और ड्रामा टीचर भी थे ट्वेंटी सेंचुरी में। फ्रेंड्स याद रखिए, अगर नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा अगर हम बात करें जो कि न्यू दिल्ली में है, इसके फॉर्मर डायरेक्टर भी थे। आपसे पूछा जाए कि former director of National School of Drama, तो आपका आंसर आ जाएगा अब्राहिम अलकाजी, ठीक है फ्रेंड्स। उसके अलावा दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि आर्ट हेरिटेज गैलरी जो कि दिल्ली में है वो किसने बनाई थी, तो भी आपका आंसर अब्राहिम अलकाजी आएगा। आर्ट हेरिटेज गैलरी ये भी याद रखना, इन्होंने फाउंड की थी आर्ट हेरिटेज गैलरी जो कि दिल्ली में है, अब्राहम अलकाजी जी ने, ठीक है फ्रेंड्स। सत्रिया बताना है आपने कौन से क्लासिकल डांस का फॉर्म है, बताइए जल्दी से, मतलब कि किस स्टेट का ये क्लासिकल डांस है। दोस्तों सत्रिया की बात करें तो बिहू की तरह ही ये भी असम का ही एक क्लासिकल डांस है, ठीक है दोस्तों। सत्रिया की बात करें दोस्तों, ये हमने पहले डिस्कस किया हुआ है, जो कि वैष्णविज़्म के जो संस्था जो अपने जिन्होंने वैष्णविज़्म की स्थापना की थी श्रीमत शंकर देवा जी दोस्तों, उन्होंने इस डांस का दोस्तों इन्वेंट किया था, ठीक है, याद रखिए। और इसको दोस्तों क्लासिकल डांस बनाया था संगीत नाटक अकेडमी ने 2000 ईस्वी में, जो कि असम से बिलोंग करता है। हम पहले भी ये डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों। पंद्रहवीं सेंचुरी की भक्ति मूवमेंट से ये दोस्तों संबंधित हैं। इसके फाउंडर की बात करें तो श्रीमंत शंकर देवा जी हैं, जो कि वैष्णविज़्म के संस्थापक हैं, ठीक है। सत्रिया जो डांस है उसको संगीत नाटक अकेडमी ने क्लासिकल डांस बनाया था असम का 2000 ईस्वी में, ठीक है। इतनी बातें आपको ध्यान में रखनी हैं दोस्तों। पंडित भीमसेन जोशी जी की बात करें, हम पहले भी कर चुके हैं, ये दोस्तों एक क्लासिकल म्यूजिशियन थे, ठीक है। पंडित भीमसेन जी की बात करें, जिसका पूरा नाम था पंडित भीमसेन जोशी वा जोशी, ठीक है दोस्तों। ये कर्नाटका से बिलोंग करते थे, एक हिंदुस्तानी क्लासिकल ट्रेडिशन से संबंधित थे, ठीक है, क्लासिकल म्यूजिशियन थे, बस आपने इतना याद रखना है दोस्तों। उसके बाद अगर बात करें तो इनके ज़्यादातर जो म्यूज़िक था दोस्तों वो भजन गाते थे, ठीक है। इनको भारत रत्न मिला था 2009 को। वेरी इंपॉर्टेंट है, भारत रत्न कब दिया गया पंडित भीमसेन जी को, तो आपका आंसर आएगा 2009, जो कि इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ये क्लासिकल म्यूजिक से संबंधित थे, ठीक है। इतनी बातें आपको ध्यान में रखनी है पंडित भीमसेन जी के ठीक है, रागनी बताना है दोस्तों कौन से स्टेट से संबंधित है। दोस्तों ये एक पॉपुलर फॉर्म है फोक सॉन्ग की, किस स्टेट से बिलोंग करता है रागनी दोस्तों, जल्दी से बताइए। इसका आंसर दोस्तों आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। कश्मीर, केरला, हरियाणा या फिर मणिपुर। जो रागनी है दोस्तों वो किस स्टेट के फोक सॉन्ग की एक पॉपुलर फॉर्म है। क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। रागनी आपने बताना है कि किस स्टेट की फोक सॉन्ग का पॉपुलर एक फॉर्म है रागनी। कश्मीर, केरला, हरियाणा, मणिपुर। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। पंद्रहवां क्वेश्चन की बात करें, बिरजू महाराज दोस्तों बहुत बार हमने पढ़ चुके हैं इनके बारे में। आप बताइए बिरजी, बिरजू महाराज जी इनमें से कौन से ऑप्शन से संबंधित हैं, ठीक है। मणिपुरी डांस, कथक, उड़ीसी या फिर कथकली। दोस्तों अगर बिरजू महाराज जी की बात करें तो वे एक कथक डांसर थे, ठीक है, याद रखना दोस्तों, कथक डांसर थे बिरजू महाराज जी, जो कि लखनऊ से बिलोंग करते थे। अगर बात करें इनके अंकल्स की, जिन्हों जिनसे इन्होंने कथक की शिक्षा हासिल की, तो उनका नाम था शंभू महाराज और लच्छू महाराज। इनके फादर की बात करें तो अछान महाराज जी इनके फादर का नाम था। बस आपने इनका जो मेन है वो ये याद रखना है कि ये किस डांस से संबंधित थे, कथक कथक से संबंधित थे, ठीक है। और इन्होंने कथक की शिक्षा किनसे ली, शंभू महाराज और लच्छू महाराज से, ठीक है। दोस्तों उसके बाद आपने बताना है कि कोलाटम और चोलिया जो है ये किन स्टेट की डांस फॉर्म है। केरला, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। दोस्तों यहाँ पर यूपी नहीं आएगा, यहाँ पर उत्तराखंड आएगा, ठीक है। केरला, कर्नाटका, एपी, यूके, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश या फिर कर्नाटका, बिहार। जल्दी से बताइए कोलाटम और चोलिया जो है ये किस स्टेट की डांस फॉर्म है। फ्रेंड्स अगर बात करें कोलाटम की तो ये आंध्र प्रदेश की डांस फॉर्म है और जो चोलिया है वो उत्तराखंड की, ठीक है। सेकंड ऑप्शन आएगा यहाँ पर, यूपी नहीं उत्तराखंड आएगा, ठीक है। दोस्तों थोड़ा सा जान लेते हैं इनके बारे में। अगर डांस ये कैसे परफॉर्म किया जाता है, स्टिक का इस्तेमाल किया जाता है कोलाटम डांस में, जो कि आंध्र प्रदेश का है, ठीक है, याद रखिए। ये एक रूरल डांस है, ठीक है, गांव में होने वाला एक डांस है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जो चोलिया डांस है वो उत्तराखंड का है। ये देखिए दोस्तों यूपी का नहीं है, उत्तराखंड का है। अगर रीजन पूछा जाए तो कुमाऊं रीजन था, ये भी याद रखना। अगर आगे बात करें तो ये ज़्यादातर दोस्तों जो चोलिया डांस है वो मैरिज ओकेशन में किया जाता था या फिर और भी कई सारे ओकेशन में ये डांस किया जाता है उत्तराखंड में, ठीक है। चोलिया डांस की बात करें, जुबिन मेहता जी बताना है आपने इनमें से किससे संबंधित हैं, पेंटिंग से, लिटरेचर, म्यूजिक, जर्नलिज्म। जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। जुबिन मेहता जी बताना है आपने दोस्तों। अगर जुबिन मेहता जी बताइए दोस्तों, ये एक म्यूजिशियन थे, ठीक है। याद रखिए जुबिन मेहता जी एक क्लासिकल म्यूजिक से संबंधित थे, ठीक है, वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगर बात करें तो इनको दोस्तों कंट्री का हमारे सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो है पद्म विभूषण, वो 2001 को दिया गया था, ठीक है। याद रखिए जुबिन जी को पद्म विभूषण मिला था, जो कि एक वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिशियन थी, 2001 को पद्म विभूषण दिया गया, ठीक है दोस्तों। आपने बताना है नेशनल फिल्म आर्चिव्स का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा अगर पूछा जाए तो उसका न्यू दिल्ली में है। अगर national film archives of India पूछा जाए तो इसका दोस्तों हेडक्वार्टर जो है वो महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में इनमें से पूना है, ठीक है दोस्तों। अगर पूछा जाए, अगर कंट्री स्टेट पूछा जाए तो आपका आ जाएगा महाराष्ट्र, ठीक है, याद रखना। और अगर शहर पूछा जाए तो पूना आएगा national film archives of India का, ठीक है। अगर ये देखिए पूना महाराष्ट्र, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इनके जो ऑफिस हैं वो बेंगलोर, कलकत्ता और तिरुवनंतपुरम में भी है, ठीक है दोस्तों। अगर ये इनकी बात पूछी जाए ये कब बना, 1964 को फरवरी महीने में बना था। किस मिनिस्ट्री ने इसे बनाया, ministry of information and broadcasting, ठीक है। इतनी बातें आपने याद रखना है। National film archives of India, Pune, Maharashtra, ठीक है दोस्तों। आगे नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, टेन थाट्स या फिर स्केल्स किस म्यूजिक सिस्टम से बिलोंग करते हैं, Hindustani music, folk music, Chinese और ये वेस्टर्न। फ्रेंड्स जो टेन थाट्स होता है ना वो दोस्तों हिंदुस्तानी म्यूजिक से एक संबंधित है, ठीक है, याद रखिए। टेन थाट्स का दोस्तों जो मतलब है वो होता है दोस्तों स्वर, ठीक है, स्वर। ये देखिए अगर आपको पूछा जाए कि इसका मतलब क्या है थाट्स का, उसका मतलब होता है स्वर, जो कि सात तरह के हमारे स्वर होते हैं ना, उसे बोलते हैं थाट्स, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो थाट सिस्टम है वो किसने क्रिएट किया, तो आपका आंसर आ जाएगा विष्णु नारायण भातखंडे, ठीक है। इतना बातें आपको याद रखनी है इस क्वेश्चन में, ठीक है फ्रेंड्स। That का मतलब है स्वर, ठीक है। विष्णु नारायण भातखंडे जी ने बनाया था that system. दोस्तों अगर पूछा जाए कि इनमें से आ, कौन सा ऐसा फॉर्म है जो गुजरात से बिलोंग करता है? एक थिएटर का फॉर्म है दोस्तों जो गुजरात से बिलोंग करता है, जात्रा, तमाशा, रास या फिर भवई। बताइए फ्रेंड्स इसके बारे में। Which among the following is a form of folk theatre belonging to Gujarat? दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा option A, sorry option number fourth आएगा इसका आंसर, भाव। दोस्तों भाव का अगर आपको मीनिंग पूछा जाए तो सभी जानते हैं भाव को हम बोलते हैं एक्सप्रेशन, ठीक है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि इसका, इसको और क्या कहते हैं भाव को, तो आपका आ जाएगा वैशा या फिर स्वंग, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है। वेस्टर्न इंडिया में ये काफ़ी पॉपुलर है, एक थिएटर फॉर्म है, ठीक है, याद रखिए गुजरात में स्पेशली। अगर आपसे पूछा जाए कि जो भाव शब्द है वो किस लैंग्वेज से लिया गया है, तो संस्कृत वर्ड है, ठीक है, भाव, ठीक है, जिसका मतलब होता है एक्सप्रेशन। और अगर आपसे पूछा जाए कि ये किस गॉड से संबंधित हैं, तो अम्बा गॉडेस से ये संबंधित हैं, ठीक है। चौदहवीं सेंचुरी को ये बनाया गया था, ठीक है, भाव, याद रखिए इतनी बातें इस क्वेश्चन में। आगे बात करें ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। बैंडिट क्वीन जो मूवी बनी थी दोस्तों फूलन देवी जी पर, उनका जो रोल है, जो लीड करैक्टर है, वो किसने निभाया था, हम पहले बात कर चुके हैं। सीमा विश्वास जी हैं जिन्होंने ये एक्टिंग की थी दोस्तों बैंडिट क्वीन की। 1994 को आई थी ये दोस्तों, बायोग्राफी फिल्म थी दोस्तों, एक डकैत थी फूलन देवी, ठीक है, उनकी बेस्ड बनाई थी उनकी लाइफ पर bandit queen, 1994 Indian biography film, ठीक है दोस्तों। सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे इस फिल्म ने, बिल्कुल ट्रू स्टोरी है फूलन देवी जी की, ठीक है। अगर आपको पूछा जाए कि ये जो फूलन देवी जी की जो एक बुक छपी थी वो किसने लिखी थी, तो आपका आंसर आ जाएगा माला सेन ने, ठीक है। अगर डायरेक्टर पूछा जाए जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है, तो शेखर कपूर जी हैं, ठीक है। सीमा बसवास ने इसका लीड एक्टर टाइटल जो है करेक्टर वो निभाया था, ठीक है, याद रखिए दोस्तों। लास्ट क्वेश्चन की बात करें तो film and television institute of India इनमें से कहाँ पर है? मैसूर, पुणे, मुंबई, अहमदाबाद। फ्रेंड्स सिंपल सी बात है, आपको कन्फ्यूजन नहीं होना, ठीक है। नेशनल आर्चिव्स ऑफ इंडिया पूछा जाए तो पुणे महाराष्ट्र आएगा। National school, national school of drama पूछा जाए तो दिल्ली में आएगा। Film and television institute of India पूछा जाए तो आपका मुंबई आएगा, ठीक है फ्रेंड्स, मुंबई में है, महाराष्ट्र में, ठीक है, याद रखिए इतनी बातें इस क्वेश्चन में याद रखिए, ठीक है फ्रेंड्स।
दोस्तों ये थे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। अगर किसी तरह किसी तरह का भी डाउट हो तो मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। आप सभी के कमेंट को डिस्कस किया जाएगा। वीडियो को देखने के लिए सभी का दिल से धन्यवाद। Thank you दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए प्लीज़ इस वीडियोस को, आज हमारी पांच वीडियो हो चुकी हैं, ठीक है, लगभग बीस क्वेश्चन हमने हर वीडियो में डिस्कस किए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। आप जानते हैं हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं सभी। आप दोबारा से दोस्तों इसको रिपीट करते रहिए ताकि आपकी रिवीजन साथ साथ होती रहे, ठीक है। बहुत जल्दी आपका दोस्तों पंद्रह दिसंबर तक आपका जो एग्ज़ाम है N T P C R R B का वो कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके बाद, ठीक है, पंद्रह दिसंबर के बाद मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE करिए और साथ में दिया हुआ नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। God bless you, take care.